नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप कुमार श्रीवास्तव आप लोगों का स्वागत करता हूं सब कुछ पढ़ो चैनल पे। तो चलिए बच्चे, सब कुछ पढ़ो चैनल के क्लास को आगे बढ़ाएं। तो पहले आप सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान से देखिए, आपका चैप्टर कौन सा है? krishi, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो मैं आपको पिछली क्लास में प्रमुख फसलों के बारे में बता रहा था। तो मैंने बच्चे आपको सबसे पहले चावल के बारे में बताया था और बताया था कि चावल भारत के लोगों का क्या है, प्रमुख खाद्यान्न है। यहाँ तक बता दिया था बच्चे। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। और बच्चे हमारा जो अगला और महत्वपूर्ण जो फसल है, हमारा अगला फसल है बच्चे गेहूं। क्या है हमारा अगला फसल? गेहूं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि गेहूं कैसी फसल है, तो आप क्या कहेंगे बच्चे? रबी। तो हमें इस बात को याद रखना है कि गेहूं जो है वो कैसी फसल है, तो वो रबी की फसल है। अच्छा, याद रखिएगा कि चावल के बाद ये दूसरी महत्वपूर्ण फसल है। इसका मतलब है कि अगर हमने चावल के बाद देखा तो ये क्या है, दूसरी महत्वपूर्ण फसल, दूसरी महत्वपूर्ण फसल है चावल के बाद गेहूं है। क्लियर है ना बच्चे? याद रखिएगा सभी लोग कि ये जो है ज्यादातर उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में इसकी खेती होती है, भारत के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भागों में। इस बात को याद रखिएगा बच्चे कि भारत के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी, उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भागों में इसकी क्या होती है बच्चे, खेती होती है। तो हमें इस बात को याद रखना है कि जो गेहूं है ये भारत के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में प्रमुखता से उपजाई जाती है, उगाई जाती है। यहां तक समझ में आया बच्चे? अच्छा, एक चीज याद रखना है सभी लोगों को कि ये जैसा मैंने अभी आपको बताया था कि उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में ये अच्छे से उपजेगी। अच्छा, केयर कीजिएगा कि इसको उगाने के लिए शीत ऋतु और पकने वाली धूप, मतलब जब पकने का वक्त होता है उस समय क्या चाहिए, धूप चाहिए। इस बात को सभी बच्चे याद रखिएगा कि ये कब उगाई जाती है, शीत ऋतु में। यानी ठीक है, हमने देखा कि ये शीत ऋतु में उगाई जाती है बच्चे, शीत ऋतु में उगाई जाती है। लेकिन पकने के वक्त, पकने के वक्त इसे क्या चाहिए, धूप चाहिए। इस बात को सभी बच्चे आप याद रखेंगे कि गेहूं को शीत ऋतु में उगाई जाती है, लेकिन जब इसके पकने का वक्त आता है, फसल तैयार होने का वक्त आता है, तो बच्चे इसे क्या चाहिए, इसे धूप चाहिए, ताकि धूप इसको सही से पका सके। क्लियर है? अच्छा बच्चे, इसको जो बारिश चाहिए वो ज़्यादा नहीं, लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर बारिश चाहिए। इस बात को सभी बच्चे याद रखिएगा कि वर्षा भी इसे कितना चाहिए, 50 से 75 सेंटीमीटर। तो देख सकते हैं कि 50 से 75 सेंटीमीटर की बारिश में भी ये फसल अच्छे से हो जाएगी। एक चीज़ याद रखिएगा कि भारत में गेहूं के दो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। हमें इस बात को याद रखना है बच्चे कि गेहूं के क्या है, दो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं, दो प्रमुख, दो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। तो हमें सीखना है कि भारत में गेहूं के क्या है, दो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र। तो बच्चे ये दो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र क्या-क्या हैं, तो पहले याद रखेंगे बच्चे कि ये एक तो गंगा और सतलुज का मैदान, अगर आप उत्तर भारत में देखेंगे तो गंगा का मैदान और क्या सतलुज का मैदान, इस बात को याद रखिएगा कि दो मैंने आपको बताया था, तो किसका मैदान, गंगा का मैदान और फिर सतलुज नदी का मैदान। तो हमने देखा कि गंगा का मैदान और सतलुज का मैदान ये पहले भाग में आया, उत्तर भारत में है। उसके बाद अगर हम इसे दूसरी पेटी में देखें बच्चे, तो दूसरी पेटी में आप लोग याद रखेंगे कि ये जो है आपको वहां पर होती है जो दक्कन है, मतलब दक्षिण की जो काली मिट्टी का प्रदेश है उसमें। तो हमने इसका दूसरा भाग कहाँ देखा बच्चे, दूसरा उत्पादक क्षेत्र दक्कन की काली मिट्टी का प्रदेश, यानी दक्कन में जहां पर काली मिट्टी है उस काली मिट्टी के प्रदेश में हमने देखा कि यहाँ पर भी गेहूं का उत्पादन होता है। तो आप सभी बच्चे याद रखेंगे कि भारत में गेहूं के दो महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र हैं, जैसा मैंने आपको पहला बताया बच्चे कि गंगा सतलुज का मैदान और दूसरा क्या है, दक्कन में काली मिट्टी का प्रदेश, यानी दक्षिण भारत में काली मिट्टी का प्रदेश। क्लियर है? अच्छा, याद रखेंगे बच्चे कि पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश में भी ये अच्छे से उगाई जाती है। किस राज्य में बच्चे? पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, राजस्थान में और मध्य प्रदेश में भी ये क्या है, बड़े पैमाने पर उपजाई जाती है। पूरी बात समझ में आ गई बच्चे? ठीक है, चलिए हम अपने अगले फसल की ओर चलते हैं। तो बच्चे जो अब हमारा अगला फसल है, जो महत्वपूर्ण फसल है, उससे हम क्या कहते हैं, मोटा अनाज। पूरी बात समझ में, मैं इसे, इसे मिटा दूं बच्चे? ठीक है, चलिए आगे सीखते हैं मोटा अनाज। आप बच्चे वीडियो को पॉज करके पूरी बात अच्छे से लिख सकते हैं और अच्छे से सारी बातों को सुनिए ध्यान से, सारी चीजें आपको क्लास में ही याद होती चली जाएं, ताकि क्लास में जो भी हम टाइम इन्वेस्ट करते हैं बच्चे उसका आउटपुट हमें ज़्यादा से ज़्यादा मिले। पूरी बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, चलिए हमारा जो अगला फसल है उसे हम क्या कहते हैं, मोटा अनाज। क्या कहते हैं बच्चे? मोटा अनाज। अब जरा सीखते हैं कि ये मोटे अनाज में या मोटा अनाज में क्या क्या है। तो बच्चे याद रखिएगा कि मोटा अनाज में ज्वार, बाजरा, रागी जैसे चीजों की हम बात करते हैं। हम किस किस की बात करते हैं बच्चे? ज्वार की बात करते हैं, बाजरा की बात करते हैं और फिर किसकी बात करते हैं, रागी की बात करते हैं। तो याद रखिएगा कि हमारा तीसरा जो फसल है वो मोटे अनाज में है और मोटे अनाज में बच्चे हम किसकी बात करते हैं, हम ज्वार की भी बात करते हैं, बाजरा की बात करते हैं और किसकी बात करते हैं बच्चे, रागी की बात करते हैं। पूरी बात आपको समझ में आ गई। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा कि इन फसलों की खूबी है कि इसमें पोषक तत्व की मात्रा अधिक होती है। यानी हमने ये देखा कि इन फसलों में क्या है, पोषक तत्व की मात्रा अधिक होती है, पोषक तत्व की मात्रा अधिक होती है। इन फसलों की खूबी है बच्चे कि ज्वार, बाजरा, रागी जैसी चीजें हैं, इनमें पोषक तत्वों की मात्रा क्या होती है बच्चे, बहुत ही अधिक होती है। और याद रखिएगा कि अगर आप इसे क्षेत्र की दृष्टि से अगर हम देखते हैं तो ज्वार तीसरा फसल है। इस बात को याद रखिएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से ज्वार उगाने में क्या है, तीसरा फसल है। याद रखिएगा बच्चे कि क्षेत्रफल में ये तीसरे पोजीशन पर है, तीसरा फसल है। इसका मतलब है कि चावल गेहूं के बाद तीसरा फसल क्या आ जाता है बच्चे, ज्वार। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो तीसरा फसल है वो कौन सा फसल है, ज्वार। इसका मतलब है कि भारत में ज्वार भी जो है बच्चे क्या है, बड़े पैमाने पर उपजाई जाती है। पूरी बात समझ में आ गई। अच्छा, एक बात क्लियर कीजिएगा कि इनकी जो खेती है वो जनरली वर्षा पर निर्भर है। किस पर निर्भर है बच्चे, वर्षा पर निर्भर है। तो अगर ये इसकी खेती वर्षा पर निर्भर होगी, इसका मतलब है कि सिंचाई की आवश्यकता क्या होगी, कम होगी। इस बात को याद रखिएगा कि इसमें सिंचाई की आवश्यकता क्या है बच्चे, कम है। इसलिए कम है क्योंकि इसकी खेती किस पर निर्भर है, वर्षा पर। और अगर किसी चीज की खेती वर्षा पर निर्भर है, इसका मतलब वर्षा से उसे जल मिलेगा, तो फिर आपको सिंचाई करने की क्या आवश्यकता है। पूरी बात समझ में आ गई बच्चे, ठीक। और याद रखेंगे कि इसके उत्पादक क्षेत्र में भी कौन है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, आंध्र प्रदेश है और क्या है बच्चे, हाँ याद रखिएगा इसके उत्पादक क्षेत्र जैसे मैंने भी आपको बता दिया, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। अगर आप ऐसे राज्यों में देखेंगे तो बड़े पैमाने पर मोटे अनाज का उत्पादन होता है। क्लियर है बच्चे, नाम आप याद रखेंगे, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। क्लियर है। चलिए बच्चे जरा अगले फसल की ओर चलते हैं, थोड़े बाजरा की बात कर लेते हैं। किसकी बात करते हैं बच्चे, बाजरा की, ठीक है ना। अब यहाँ पर सभी लोग केयर कीजिएगा कि जैसा बोर्ड पर आप देख रहे हैं कि बाजरा भी क्या है, मोटा अनाज है। तो ये जो खूबियां मैंने लिखवाई है ये ऑलरेडी बाजरा के लिए भी हो गई बच्चे, क्लियर है। लेकिन बाजरा तो हमारा जो तीसरा फसल है बच्चे याद रखिएगा वो क्या है, ज्वार है। तो हमने देखा कि ज्वार जो है वो क्षेत्रफल के मुताबिक के, के क्या है, तीसरा फसल, यानी चावल गेहूं के बाद भारत में जो बड़े पैमाने पर उपजाया जा रहा है वो क्या है, ज्वार है। तो बच्चे ज्वार वैसे आता किसमें, मोटे अनाज में। यहाँ तक पूरी बात समझ में आ गई बच्चे आप लोगों को, ठीक है। अब यहाँ केयर कीजिएगा, सबसे पहली बात है बच्चे कि मोटे अनाज की जो खेती है या ज्वार की जो खेती है वो किस पर निर्भर करती है? वर्षा पर निर्भर करती है। हमें इस बात को याद रखना है कि इसकी खेती जो है वर्षा पर निर्भर करती है। तो बच्चे अगर सोचिए कि अगर मान लीजिए इसकी खेती वर्षा पर निर्भर करेगी तो क्या सिंचाई की आवश्यकता है? नहीं है। इसका मतलब है कि जब ये बारिश पर ही निर्भर करती है और बारिश के पानी से कम हो जाएगा तो फिर सिंचाई करने की क्या जरूरत है? तो याद रखिएगा कि सिंचाई की आवश्यकता क्या हो जाती है, इसमें कम हो जाती है, यानी सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती। आप ऐसे भी समझ सकते हैं बच्चे कि कम होती है, या आप ये कह दीजिए कि सिंचाई की आवश्यकता नहीं है। तो हमने ये भी देखा कि इसमें सिंचाई की आवश्यकता ही नहीं है। पूरी बात समझ में आ गई बच्चे? नाउ अब क्या कीजिएगा कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में बड़े पैमाने पर मोटे अनाज का उत्पादन होता है। याद रखेंगे बच्चे, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। पूरी बात क्लियर होगी? ठीक है। चलिए बच्चे हम अगले एक और फसल पर चलते हैं। जैसे मैंने अभी ज्वार के बारे में बताया तो थोड़ा हम बाजरा के बारे में भी बात कर लें। ठीक है बच्चे, याद रखिएगा कि बाजरा जो मोटे अनाज में आता है तो बाजरा के लिए जो मिट्टी चाहिए, थोड़ा सा अगर मिट्टी की मैं बात करूं बच्चे तो सभी लोग याद रखिए इसके लिए बालुआ और उथली काली मिट्टी चाहिए। कैसी मिट्टी चाहिए बच्चे? बलुआ, यानी बलुआ मतलब रेत वाली, रेत मिली हुई, बलुआ एवं उथली काली मिट्टी में ये हो जाता है। बलुआ एवं उथली काली मिट्टी। बच्चे याद रखिएगा कि उथली का मतलब है कम गहरी, तो अगर हमारे पास बलुआ और कम गहरी भी काली मिट्टी है तो हम उस पर आराम से क्या कर सकते हैं, बाजरे की खेती कर सकते हैं। जैसे अगर राज्यों की बात की जाए तो सभी बच्चे याद रखिएगा, राज्यों में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, इनमें बड़े पैमाने पर बाजरा का उत्पादन होता है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा। पूरी बात क्लियर है बच्चे? ठीक है। अब थोड़ा रागी की बात की जाए तो बच्चे हमने बाजरा को देखा, अब थोड़ी हम रागी की भी बात करते हैं। याद रखिएगा बच्चे, जो रागी है वो शुष्क प्रदेश की फसल है। कैसे प्रदेश की फसल है बच्चे? शुष्क प्रदेश की फसल, यानी कि सूखे क्षेत्र की क्या है ये फसल है। तो हमने देखा कि रागी खुद सूखे क्षेत्र की फसल है। इसका मतलब है सूखे क्षेत्र का मतलब है बच्चे जहां जल की कमी हो, वर्षा की कमी हो या सिंचाई की कमी हो, तो सूखे क्षेत्र में भी रागी उपज सकता है, इसलिए इसमें सिंचाई की उतनी आवश्यकता नहीं होती। यहां तक समझ में आया? अच्छा, एक चीज याद रखिएगा बच्चे कि रागी के लिए लाल, काली, बलुआ, दोमट मिट्टी चाहिए, आराम से हो जाएगी। ठीक है, तो हमने देखा इसके लिए कैसे कैसे मिट्टी चाहिए बच्चे, लाल मिट्टी भी मिल जाए, काली मिट्टी भी मिल जाए या बलुआ दोमट मिट्टी मिल जाए, बलुआ दोमट मिट्टी मिल जाए, आराम से इसकी खेती इसमें हो सकती है। क्लियर हो गया बच्चे? तो हमने देखा कि रागी के लिए भी ज़्यादा सिंचाई या पानी की जरूरत नहीं है। और रागी के उत्पादन में जो जो राज्य हैं तो सभी बच्चे याद रखेंगे कि रागी के उत्पादन में कर्नाटक है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, सिक्किम, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश। पूरी बात समझ में आ गई बच्चे? फिर से याद रखिएगा, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश। क्लियर है ना? चलिए बच्चे, हमने यहाँ तक तो सीख लिया, अब जरा हम अगली फसल पर चले। तो बच्चे हमारा जो अगला फसल है वो क्या है? मक्का। याद रखिए मक्का यानी जिसको आप भुट्टा भी कहते हैं, तो हम उसी की बात करेंगे। तो बच्चे पहले मैं इसे मिटा दूं, आप वीडियो पॉज करके सारी बात अच्छे से लिख सकते हैं। तो चलिए बच्चे जरा मक्के की बात की जाए, वो भी याद रखिएगा मक्का भी हमारा क्या है, एक महत्वपूर्ण फसल है। यहां तक समझ में आए बच्चे ना? अगले फसल पर आते हैं हम, मक्का। यहां सभी बच्चे याद रखिएगा कि जो मक्का है यह खाद्यान्न और चारा दोनों में काम आता है। याद रखिएगा कि मक्का किस चीज के लिए है बच्चे, तो मक्का खाद्यान्न भी है, आप इसको खा भी सकते हैं, खाद्यान्न भी है एवं चारा भी है। यानी चारा किसके लिए? पशुओं के लिए। तो एक बात हमें याद रखना है बच्चे कि मक्का एक ऐसा फसल है जो खाद्यान्न में भी काम आता है और वो चारे दोनों में भी काम आता है। क्लियर है? और जो मक्का की जो फसल है, याद रखेंगे बच्चे, ये कैसी फसल है? खरीफ है। इसका मतलब है कि ये गर्मी के शुरुआत में यानी मानसून के शुरुआत में बोई जाती है और फिर हम इसे बाद में क्या कर लेते हैं, अक्टूबर नवंबर तक हम इसे काट लेते हैं और मानसून के की बारिश से फिर इसे क्या मिल जाता है, पानी भी मिल जाता है। अच्छा, इसे तापमान बच्चे थोड़ा ज्यादा चाहिए, याद रखिए खरीफ है तो तापमान तो होगी, तो तापमान चाहिए बच्चे 21 से 27 डिग्री सेल्सियस। इस बात को सभी बच्चे याद रखेंगे कि 21 से 27 डिग्री सेल्सियस तक क्या चाहिए, इसको तापमान चाहिए। और बच्चे पुरानी जलोढ़ मिट्टी इनके लिए अच्छी होती है। अगर मिट्टी पूछा जाए कि कैसी मिट्टी इनके लिए अच्छी होती है, तो बच्चे हमें याद रखना है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी इनके लिए क्या है, अच्छी है। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी में आप अच्छे से हम इसका क्या कर सकते हैं, उत्पादन कर सकते हैं, क्योंकि मैंने मिट्टी में बताया था बच्चे कि जलोढ़ मिट्टी क्या है, उपजाऊ मिट्टी है। अच्छा, याद रखिएगा कि कुछ राज्यों में मक्का को हम क्या करते हैं, रबी के वक्त भी बोते हैं। यानी देखा गया कि कुछ राज्य में, कुछ राज्य में इसे रबी के वक्त बोते हैं, रबी के वक्त बोते हैं। इस बात को हमें याद रखना है बच्चे कि मक्का को कुछ राज्यों में हम क्या करते हैं, रबी के वक्त हम इसे लगा देते हैं, रबी के वक्त लगा देते हैं। जैसे जैसे बच्चे बिहार राज्य में आप केयर करेंगे कि बिहार राज्य में क्या है कि मक्के को रबी के वक्त लगा दिया जाता है, यानी इस जाड़े के शीत ऋतु के शुरुआती दिनों में। क्लियर है? अच्छा, एक चीज याद रखिएगा कि आधुनिक प्रौद्योगिकी निवेश से इसका पैदावार बहुत तेजी से बढ़ा है। इसका मतलब है कि मक्के में हम लोगों ने क्या किया है, आधुनिक प्रौद्योगिकी का निवेश किया है। इस बात को याद रखिएगा बच्चे कि मक्के में आधुनिक प्रौद्योगिकी के निवेश से, मक्के में आधुनिक प्रौद्योगिकी के निवेश से, निवेश से पैदावार बढ़ी है, पैदावार बढ़ी है। बच्चे मैंने आपको आधुनिक प्रौद्योगिकी बता दिया था, जैसे बीज, उर्वरक, ऐसी चीज़ों से इसकी क्या है, उत्पादन भी बहुत तेजी से बढ़ी है। ठीक है, अच्छा अगर हम इसके उत्पादक राज्यों की बात करें तो बच्चे याद रखिएगा कि मक्के के उत्पादन में कर्नाटक भी है, बिहार भी है, आंध्र प्रदेश भी है। इन सबको आप याद रखेंगे कि मक्के के उत्पादन में कौन-कौन है बच्चे, कर्नाटक है, फिर आंध्र प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, बिहार है। इन राज्यों में क्या है कि बड़े पैमाने पर हम मक्के का क्या करते हैं बच्चे, उत्पादन करते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। और याद रखिएगा हम अब अगले फसल की ओर बढ़ते हैं। बच्चे मैं फिर से आपको राज्य बता दूं, कर्नाटक है, बिहार है, आंध्र प्रदेश है, मध्य प्रदेश है और एटसेट्रा। तो हम देख सकते हैं कि मक्के का उत्पादन भी तेजी से बढ़ा है। ठीक है, चलिए हम अपने अगले फसल की ओर चलते हैं बच्चे। हमारा अगला फसल है जिसे हम कहते हैं दाल। क्या कहते हैं बच्चे? दाल। वही दाल जो हम अपने घरों में प्रतिदिन खाते हैं बच्चे। ठीक है, तो चलिए थोड़ा दाल के बारे में भी हम अच्छे से समझ लें। ये देखिए बच्चे, हमारा अगला फसल क्या है, दाल। तो याद रखिएगा कि दाल को हम दलहन में भी लेकर आते हैं। दाल को हम क्या लेकर आते हैं बच्चे, दलहन में। पूरी बात समझ में आई? ठीक है, अब याद रखिएगा कि भारत जो है दाल का सबसे बड़ा उत्पादक एवं सबसे बड़ा उपभोक्ता। इस बात को याद रखिएगा कि दाल का जो भारत है वो क्या है बच्चे, सबसे बड़ा उत्पादक, सबसे बड़ा उत्पादक एवं उपभोक्ता। इसका मतलब है कि हम दाल का सबसे बड़ा उत्पादक भी हैं और सबसे बड़ा क्या है, हम उपभोक्ता भी हैं। यहाँ तक समझ में आई बच्चे? अच्छा, अब यहाँ पर केयर कीजिएगा कि दाल में क्या है कि प्रोटीन के सोर्स होते हैं। इस बात को याद रखिएगा कि दाल में क्या होता है बच्चे, बड़े पैमाने पर प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होती है। तो याद रखिएगा कि प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है और हमें हमारे शारीरिक विकास के लिए बच्चे प्रोटीन तो चाहिए ही चाहिए। इसका मतलब है कि हमें प्रतिदिन दाल खाना चाहिए अपनी सेहत के लिए भी बच्चे। क्लियर है? अच्छा, याद रखिएगा कि इसमें कौन-कौन से दाल आते हैं, थोड़ा हम इस पे केयर करेंगे बच्चे। तो इसमें याद रखिएगा तूर की दाल आती है, उड़द आती है, मूंग भी आता है। याद रखेंगे बच्चे, तूर, उड़द, मूंग, चना, मटर, ये सब दाल की कैटेगरी में आते हैं। तूर, उड़द, मूंग, चना, मटर, ठीक है। फिर मसूर, मसूर की भी दाल होती है बच्चे, मसूर। तो ये सब क्या है, ये सभी दाल के पौधे हैं, जो दाल हैं जो हमें बड़े पैमाने पर क्या देते हैं, प्रोटीन देते हैं। यहाँ तक समझ में आया? अच्छा, एक बात याद रखिएगा बच्चे कि दाल के पौधों को कम नमी की आवश्यकता होती है। इन्हें क्या है, कम नमी की आवश्यकता है, जरूरत नहीं है कि इनमें आप बहुत ही नमी दें। तो इस बात को याद रखिएगा कि इनमें क्या है, कम नमी की आवश्यकता है। तो बच्चे अगर कम नमी की आवश्यकता है, इसका मतलब है कि ये शुष्क परिस्थिति में भी हो सकते हैं। याद रखिएगा कि कम नमी की आवश्यकता है, इसलिए ये शुष्क परिस्थिति में भी हो सकते हैं। शुष्क परिस्थिति का मतलब है बच्चे जहां पानी की कमी हो, सिंचाई सुविधा की कमी हो, बारिश की कमी हो। तो अगर शुष्क परिस्थिति है तो भी दाल का पौधा अच्छे से हो सकता है। और एक चीज याद रखिएगा कि दाल के पौधे की खूबी क्या है कि ये वायुमंडल से नाइट्रोजन लेकर भूमि की, याद रखिएगा कि वायुमंडल से नाइट्रोजन लेकर भूमि की उर्वरता बढ़ाता है। ये इनकी खूबी है बच्चे कि ये क्या करते हैं कि वायुमंडल से कौन सा गैस ले लेते हैं, नाइट्रोजन गैस, और नाइट्रोजन गैस लेकर भूमि की क्या करते हैं, उर्वरता को बढ़ाते हैं। और याद रखिएगा कि ये भूमि की उर्वरता को बढ़ाते हैं, इसलिए इन्हें हमेशा फसलों के आवर्तन में बोया जाता है। इस बात को भी याद रखिएगा बच्चे कि हम इसे क्या कह करते हैं, फसलों के आवर्तन में बोया जाता है, आवर्तन में बोया जाता है। यानी बच्चे दो फसलों के बाद फिर हम इसे लगा देते हैं ताकि मिट्टी की उर्वरता भी क्या रहे, बनी रहे। अच्छा, अगर हम इसके उत्पादक राज्यों की बात करें बच्चे, जहां अच्छे से उत्पादक होती है, तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में भी अच्छा उत्पादन है इसका, उत्तर प्रदेश में भी देख सकते हैं बच्चे, मध्य प्रदेश में उत्पादन है, उत्तर प्रदेश में उत्पादन है, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटका में भी उत्पादन है इसका बच्चे, राजस्थान में भी है, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में भी हम देखते हैं कि इसका बड़े पैमाने पर क्या होता है, उत्पादन होता है। पूरी बात समझ में आ गई बच्चे?